तो दोस्तों इस वक्त की बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रहा है। वैसे छात्र एवं छात्राएं जो इस बार बिहार बोर्ड से मैट्रिक का एग्जाम दिए हैं, जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता देना चाहते हैं कि मैट्रिक का रिजल्ट को लेकर के फाइनल डेट जारी कर दिया गया है दोस्तों बोर्ड ऑफिस की तरफ से। और आप सभी को बता देना चाहते हैं कि टॉपर वेरिफिकेशन का जो प्रक्रिया वो शुरू कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दें कि किस जिला के स्टूडेंट टॉप रहने वाले हैं उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। उसके साथ ही साथ आप सभी को बता देना चाहते हैं कि मैट्रिक का जो रिजल्ट है आपको किस डेट में जारी कर दिया जाएगा, तो उसके लिए वीडियो पे बने रहना होगा, तभी जाकर के पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिल पाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी यहाँ पे अच्छी तरह से देख पा रहे हैं कि BSCB bihar board 10th result 2022, bihar board 10वीं टॉपर्स की कॉपियों का मूल्यांकन शुरू, रिजल्ट 27 मार्च को। जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता देना चाहते हैं जो भी छात्र एवं छात्राएं इस बार मैट्रिक का एग्जाम दिए हैं और अपने रिजल्ट को लेकर के बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, तो आप सभी को बता देना चाहते हैं दोस्तों जो, जो कि टॉपर का वेरिफिकेशन है उसका प्रक्रिया शुरू कर दिया गया है और आपका रिजल्ट है 27 से 28 के बीच में आपका हर हाल में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों आप सभी को बताने वाले हैं कि यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है, तो यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा दोस्तों बिहार बोर्ड मैट्रिक की कॉपियों की जांच पूरी की जा चुकी है। बता देना चाहते हैं कि जो 24 तारीख यानी कल के डेट में जो आपका एग्जाम हुआ था 25 सेंटर पे मैथ का, सिर्फ उसी का कॉपियों के मूल्यांकन करने में थोड़ा सा समय लगेगा और वो जैसा ही आपकी चेक होती है दोस्तों टॉपर वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लिया जाएगा, उसके बाद आपका रिजल्ट जारी कर दी जाएगी। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप सभी अच्छी तरह से देख पा रहे हैं, इसी के साथ टॉपर की कॉपियों की जाँच की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। बता दें बुधवार को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मुजफ्फरपुर समेत सभी जिलों के डीईओ और मूल्यांकन करने वाले केंद्र निदेशकों को भी यह इस संबंध में निर्देश जारी किया है कि बोर्ड की तरफ से चुने गए अधिकारी, अधिकारियों की टीम गुरुवार को जिले में पहुंचेंगे। जी हाँ दोस्तों गुरुवार को पहुंचेंगे। बता देना चाहते हैं सभी केंद्र पर बोर्ड की तरफ से निर्धारित बार कोड से मुताबिक कॉपियों को इकट्ठा किया जाएगा। यानी कि दोस्तों आप सभी को बता दें कि आपका जो, जो सभी जिला के डीईओ होते हैं वो एक जगह इकट्ठा हो गए हैं, वहाँ पे टॉपर्स का जो कॉपियाँ हैं वो निकाली जा रही है और उसका मूल्यांकन किया जा रहा है। उसके बाद टॉपर वेरिफिकेशन किया जाएगा और जैसा ही टॉपर वेरिफिकेशन किया जाएगा दोस्तों टॉपर लिस्ट जारी की जाएगी, उसके बाद रिजल्ट जारी कर दी जाएगी। बता देना चाहते हैं इसी के साथ बोर्ड जिला के सभी परीक्षार्थियों को यानी कि यहाँ पे बता दिया गया 30 से अधिक अलग अलग विषयों की मैट्रिक की कॉपियों की जांच करेगा, यानी कि 30 से ज़्यादा रहने वाली है। जी हाँ, जी हाँ दोस्तों बता दें और आपको बता दें कि बोर्ड टॉपरों की कॉपियों की जांच करने के बाद ही रिजल्ट की तारीख की घोषणा कर सकता है। बताया जा रहा है कि सत्ताईस मार्च सत्ताईस मार्च दो हज़ार बाईस यानी रविवार को बोर्ड की तरफ से रिजल्ट जारी किया जा सकता है, लेकिन इसको लेकर बोर्ड ने अभी कोई कंफर्मेशन नहीं जारी नहीं दी है। यानी कि कहा जाए दोस्तों बोर्ड तरफ से अभी 27 तारीख को रिजल्ट जाने की जारी करने की कोई कंफर्मेशन नहीं जारी की है, लेकिन एक उम्मीद जताई जा रही है दोस्तों कि 27 से 28 के बीच में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को पता चल गया है कि जो मैट्रिक का रिजल्ट है वो 27 से 28 के बीच में जारी कर दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू दोस्तों।